हाय दोस्तों, T for channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Facebook एप्लीकेशन में आप अपना नाम को कैसे आप Change कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो ये रहा मेरा Facebook एप्लीकेशन दोस्तों, इसको हम ओपन कर लेंगे। दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब यहाँ पे हमारा Facebook एप्लीकेशन ओपन हो गया है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, ऊपर में थ्री लाइन का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जिस दोस्तों आप थ्री लाइन के ऑप्शन में क्लिक करते हैं उसके बाद अब आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद एक ऑप्शन है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, इसके ऊपर आप क्लिक करिए। जैसे आप सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में क्लिक करते हैं तो उसके जस्ट नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है सेटिंग्स का, इसमें भी आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आपने क्लिक किया, अब यहाँ पे एक ऑप्शन है, देखिए यहाँ पे नीचे पर्सनल डिटेल्स का, ओके, इसमें आप क्लिक करिए। जैसे आप पर्सनल डिटेल में क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पे फर्स्ट में जो प्रोफाइल का ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है इस एरो में। अब यहाँ पे जो आपका नाम का जस्ट सामने जो ऑप्शन है इसमें क्लिक करिए एक बार फिर से। अब यहाँ पे आपका जो नाम का जो ऑप्शन है फर्स्ट में आ गया है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने जैसे आप इसके ऊपर एरो में क्लिक करिएगा, अब आपका नाम को Change करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप जो भी आप अपना नाम यहाँ पे रखना चाहते हैं उसको यहाँ पे लिख दें, ओके। तो चलिए मैं अपना नाम यहाँ पे Change कर लेता हूँ। और एक बात और याद रहे, अगर आप नाम को Change करते हैं तो 60 दिन तक आप अपने नाम को फिर दोबारा Change नहीं कर पाइएगा, तो आप अपने नाम को सोच समझ के Change करिएगा। उसके बाद नीचे रिव्यू चेंजेस में क्लिक करना है और आपका नाम जो है अब आपसे पूछ रहा है कि आपका महेश कुमार रखना चाहते हैं या कुमार महेश, तो जो भी आप रहना चाहते हैं उसमें टिक मार्क करिएगा। उसके बाद सेव चेंजेस में क्लिक करिएगा और आपका नाम जो है वो सेव हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप नाम को Change कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर।